न्यूज इंडिया सिर्फ खबरे ही नहीं दिखाता अपने सामजिक सरुकार भी निभाता है जा समाज के प्रतियत ने उत्तरदाइत को निभाते हुए एक बार फिर से न्यूज इंडिया की खबर का असर हुआ है और एक बेबस विद्वा जो की अपना सब कुछ गवा चुक आखे में दमकल की वेवस्ता नहीं होने के कारण ग्रामीनों ने आग बुझाने का प्रयास किया लेकिन आग पर काबू नहीं पा सके और आग जनी में घर का सारा सामान जलकर राक हो गया जब वो बेसारा विद्वा अपने उसके नाबालिक बच्चे खुले आसमान के न्यूज इंडिया को धन्यवाद देते हुए पीडित महिला को 25,000 रुपे की आर्थिक साहता दी है। ट्रस्ट के प्रतिनिदी भेरराम भाकर ने कहा कि न्यूज इंडिया की खबर के माध्यम से घटना की जानकारी मिली। इसलिए ट्रस्ट के सभी प्रतिनिदियों ने बैठक आयुजित कर विद्वा की मदद करने का निर्ने लिया। आपको दादे न्यूज इंडिया की खबर का असर देखने को मिला जहां कई लोगों ने विद्वा महिला की मदद की है। यूवा चौपाल ट्रस्ट ने महिला को 25 अजार रुपे की आर्थिक मदद की। तो इन्यूज इंडिया ने सामाजिक सरुकार भी ने बाया। ट्रस्ट कामसर द्वारा गाउं में हमारे गाउं में आगजनी हुई थी और आगजनी में विद्वा महिला को 25 अजार रुपे के आर्थिक मदद देकर परिवार का होसला प्रेए करिए और हम इस ट्रस्ट के आबार देए। तो वह इस खबर पर जादा जानकरी के लिए हमारे समवाद आता रहमुत अला खान हमारे साथ जुड़ें जी रहमुत अला बाडमीर की खबर न्यूज इंडिया ने प्रमुक्ता से दिखाई थी ब्रेकिंग चलाई थी जा एक विद्वा महिला का पूरा घर जलकर खाको ग गई थे उन उसके नावालिक बच्चे थे और उसके घर में आग लग गए थी बिलकुल आज से पूरा सामान घर का सामान था बरतन खाने का सामान प्लस उसके साथ जो गहने थे वो जलकर नश्ट हो गए थे उसके बाद में जैसे ही निज्ज इंडिया के पास खबर आया थ एक बाड में जिले का जो सामाजिक संगठन युवाओं का तो वो जो है तयार हो गया और वो अनून पहुंचकर के वहां जो महिला थी विद्वा महिला के घर पहुंचकर के 35 रुपे की आर्तीक रुपे की जो है इसायता की है और उसके बाद में तुमाँ और वी संगठन वह भी तैयार हो रहे हैं, तो यानि कि न्यूज इंडिया के मादम से तमाम जो लोग है उनके पास खबर पहुंचे इसका खबर कर एंडिया की खबर का असर हुआ, जो वहां पर भेराराम भाकर है, उनके साथ में तमाम उनके परतिन जीज़ उन्हों पहले बैठक की, उसके बारे में घटना के बारे में जानकार ली क्यों उनको घटना के जानकार नियूज के नियूज इंडिया के मादम से चली और नियूज इंडिया के मादम जैसे घटना जो जानकार ही चली है उसके बाद में वहां पर पहुंचे उन्होंना मालूम किया कहां पर क्या घटना ते उसके लिए यह जो संगठन उनका जो है बनावा जिकरतिका जी रहमत अला क्या प्रशाशन के संग्यान में भी इस मामले को लाया गया है अभी बिल्कुल प्रशाशन के संग्यान में मामला लाया गया है रिपोर्ट की है तमां वहां के इस्थानिय उपकड अधिकरी राम अब जा रहा है कि रधर प्रक्रिया है लेकिन फिलाल को इस भ्रषास्न रोभी को भी डिया लिया है नहीं अभी तक कुसि परनकर कर को शाहता मिलते हैं परृषास्न के थर्फ ये अगर ऑगर अगर आज को गातना हो जाती है तो तरहं धन्यवाद रह्मतुल्ला हमारे साथ जुड़ने के लिए और इस तमाम जानकारी के लिए तो वहीं हमारे साथ समास सेवी शोबदार भी जुड़े हैं सोबदार जी न्यूज इंडिया ने प्रमुक्ता से इस खबर को दिखाया था विद्वा महिला की साहता भी किये समास संगठन द्वारा क्या कुछ साहता की गई है उनकी बिल्कुल मेडम न्यूज या आपके न्यूज इंडिया की तरफ से जब खबर लगी उसके बाद से जाट ट्रस्ट है जाट यूए चैरिटबल ट्रस्ट रामसर उसकी और से इस विद्वा को अर्थिक साहता गरूब 25,000 रुपे दिये गए हैं उसके अलावा छोटे बच्चे हैं उनके पूरा सामान जलकर खाक हो गया है पूरा घर जलकर खाक हो गया है बहुत ही एक अच्छी पैल किये समाजिक संस्ताने उनको कोई मदद के लिए आगे हाथ बढ़ाएं लेकिन सासाथ आप लोग की यह भी जिम्मेदारी बनती है कि प्रशाशन के द्वारा भी उनको मदद दिला दिला दिलाई जाए उसके लिए क्या कुछ कर रहे हैं आप प्रशाशन में नीचले इस तर से कारवाई शुरू कर दिया है हलका पटवारी और हलका पुलिस ताना आयता और मोका मोहना करके और मोका पर रिपोर्ट बना करके और काड़ज अब आगे यह जिला कलक्तर तक जाएंगे और उसके बाद कोई साहता राज गौर्मेंट के और से कोई मिलने की संभाव ना है जो मिलेगी जी धन्यवाद सोबदार जी आपने हमारी खबर देखकर इस पे संग्यान भी लिया और प्रतिक्रिया देते हुए मैला की मदद भी की फिलाल हम ऐसा जुड़ने के लिए और चर्चा के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद तो वही इसी खबर पर ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ एक और सामाजी कारेकरता भेहरा राम जुड़ चुके हैं भेहरा राम जी आपने भी महिला की मदद के लिए कि हमें यह पता चला कि यह परिवार वास्ता में गरिब है इनके पर्फिद्व की 150 मेल के पारी होनी चाहिए और पिछले तीन साल से ऐसे परिवारों के मदद करते आ रहे हैं उसी कडी में इस परिवार की हम ने 20ー5 की मदद की और आतेवक्त हम जांट की आए सब्सक्राइब करें और वहां के लोग थे हमने उनको भी प्रेजित किया आप भी अपने इस सामान और आर्थिक वैस्ता करके इस परिवार को संबल प्रदान करावें जी बिलकुल बहराराम जी आपने बहुत ही अच्छी एक उपहल किये फिलाल इस जानकारी के लिए और हमा आपने ौम गवार ऑर इस अलावाब करें ऑया